Hi friends, good morning, welcome to ixamBee. I hope आप सब अच्छे हैं and you are preparing well for your examination. तो शुरू करते हैं आज का हमारा Current Affairs जो कि है 30 नवंबर 2022। बट बिफोर आई बिगिन, हमेशा मैं आपको याद दिलाता हूँ, Beepedia download करो, pdf download करो, so that you can revise it. And ये रिवीजन का अपना फायदा है, right? See, we come across lot of student जहाँ पे one on one on one session में उनके हर परेशानी को सुनता हूँ, राइट? सो ये जो परेशानी उनका है ना, इसका सोल्यूशन ही है रिवीजन। लेकिन ये आपको इस मोमेंट पे समझ में नहीं आएगा अनलेस यू स्टार्ट इट, ठीक है? आप स्टार्ट करो, आपको समझ में आने लगेगा। बढ़ते हैं आगे हमारे पहले न्यूज पे, वो है Vistara + Air India. तो देखो, विस्टारा जो है, विस्टारा एयरलाइंस, ये सिंगापुर एयरलाइंस और टाटा ग्रुप का, आ, आ, टाटा ग्रुप का जॉइंट कंपनी है, राइट? एंड Air India को 27 जनवरी 2022 में किसने ले लिया? टाटा ग्रुप ने ले लिया। तो इसका मतलब क्या है, टाटा ग्रुप अभी दो एयरलाइन इंडिया में मेंटेन कर रहा है। और मतलब ऑल्सो एक और पार्ट है, एयर एशिया भी टाटा ग्रुप के अंडर में आता है, but let's not talk about Air Asia right now. तो विस्टारा एयरलाइंस और Air India, अब कल के दिन में टाटा ग्रुप ने ये बताया कि they are going to merge, मतलब ये बातचीत तो पहले से चल रहा था, एंड सिंस विस्टारा जो है इसको, इसमें सिंगापुर एयरलाइन भी इन्वॉल्व है, तो उनसे भी बातचीत होना आ, जरूरी था, राइट? तो ये दोनों कंपनी ने मिलकर बोला है कि विस्टारा एंड Air India का मर्जर अगले साल तक कंप्लीट हो जाएगा। तो अब हम थोड़ा सा समझ लेते हैं कि विस्टारा एंड Air India कितने, आई मीन कितना बड़ा मार्केट दोनों मिलकर कैप्चर करते हैं। तो देखो, अगर आप Air India का फ्लीट देखोगे तो 165 एयरक्राफ्ट का है, वेयरएज विस्टारा सिर्फ 53, ठीक है? तो दोनों मिल जाएंगे तो 218 हो जाएगा, मतलब और a big company, big airline. Domestic destination की बात करें तो Air India 51, Vistara 31, टोटल मिलके 82 हो जाएगा। इंटरनेशनल पे Air India 38, विस्टारा 10, मिलके ये 48 हो जाएगा। अगर मार्केट शेयर, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मतलब पैसेंजर ट्रैफिक में कितना परसेंट इनका हिस्सेदारी है, तो देखो 14% है Air India के पास, 9% है विस्टारा के पास। तो ऑल्दो 165 का फ्लीट लेके 14% is very little, whereas 53 का फ्लीट लेके 9% इज लिटरली गुड, ठीक है। तो दोनों मिलके कहीं ना कहीं 23% शेयर कैप्चर कर लेंगे, ठीक है।
Which is again a good number. 20% से ज्यादा मार्केट शेयर एक एयरलाइन के पास होना। अब अगर इंटरनेशनल रूट्स की बात करो तो यहाँ पे Air India बहुत आगे है। Air India 21 इंटरनेशनल डेस्टिनेशन को टच करता है, वेयरएज विस्तारा ओनली 2, ठीक है। मतलब ये परसेंटेज टर्म है, अ, मैंने 21 बोला, इट्स 21% of the international destination and 2%, which is again a small number for Vistara with 53 flights. तो यहाँ पे ये दोनों मिलके 23%, तो एक बड़ा हो जाएगा। अगर हम लॉस की बात करें तो देखो एफ वाई ट्वेंटी टू में, ठीक है, ये ऑलमोस्ट 50% का लॉस, 20,000 के रेवेन्यू में ऑलमोस्ट 9,000 का नुकसान, या 9,000 इसको हम 10,000 ही बोल सकते हैं, 9,600, 10,000, आप इस हिसाब से समझो ऑलमोस्ट 50% का लॉस। वेयरएज विस्तारा की बात करें तो ये 50% से थोड़ा सा कम है, मतलब बेटर पोजीशन पे है, 5,200 के रेवेन्यू पे 2,000 करोड़ का नुकसान। तो दोनों मिलेंगे तो obviously they will be more stronger. बढ़ते हैं आगे हमारे नेक्स्ट न्यूज पे, वो है Retail CBDC Launched. तो देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है आज के दिन में, राइट। एंड इस न्यूज को मैंने यहाँ पे इसलिए कवर नहीं किया क्योंकि इसको हमने अलग से कवर किया है। तो आपको इस न्यूज में ना सिर्फ ये 10 क्वेश्चन को पढ़ लेना है, दैट्स इट। इससे बाहर क्वेश्चन आ ही नहीं सकता, बन ही नहीं सकता इससे बाहर क्वेश्चन, ठीक है। When was the first pilot? First pilot कब लॉन्च होगा? 1 दिसंबर 2022 को लॉन्च होगा। डिनोमिनेशन क्या होगा? डिनोमिनेशन जो आज के दिन में करेंसी एंड कॉइन्स हमको मिल रहा है वही डिनोमिनेशन होगा, ठीक है। हु विल डिस्ट्रीब्यूट? ये बैंक्स डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। हाउ विल यूजर ट्रांजैक्ट विद? ये मोबाइल वैलेट के थ्रू होगा, ठीक है, wallet. What are the kinds of transaction? ये होगा person to person, person to merchant. तो पर्सन टू पर्सन तो मोबाइल वैलेट के थ्रू हो जाएगा, लेकिन पर्सन टू मर्चेंट कैसे होगा? क्यूआर कोड के माध्यम से होगा, ठीक है। इसमें कोई इंटरेस्ट अर्न नहीं करेगा, there will not be any interest like deposit in banks, ठीक है, नहीं होगा। How many banks are identified? तो टोटल फेज वाइज के लिए टोटल 8 बैंक को आइडेंटिफाई किया गया है, लेकिन जो फर्स्ट फेज में है, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट फेज में टोटल 4 बैंक है, ठीक है। sbi है, आईसीआईसीआई है, उसके बाद आपका आईडीएफसी फर्स्ट बैंक है और आपका I, अ, SBI, ICICI, IDFC and Kotak. नहीं, यहाँ पे कोटक बैंक नहीं है, यहाँ पे येस बैंक है, ठीक है। तो शुरुआती तौर में ये 4 bank SBI, ICICI, HDFC and Yes Bank, ये 4 काम करेंगे। लेकिन हाँ, और भी जैसे कि मैंने यहाँ पे बोला 8 बैंक इन्वॉल्व है, तो 4 बैंक ये फर्स्ट फेज में है। तो जैसे ही इन, इन बैंकों का मतलब दायरा और बढ़ाया जाएगा, CBDC के, आ, पायलट प्रोग्राम का दायरा बढ़ाया जाएगा तो और भी बैंक को इन्वॉल्व किया जाएगा। तो वो बैंक कौन है? वो बैंक है बीओबी, यूबीआई, एचडीएफसी और कोटक। तो ये चार प्लस चार ये हो जाते हैं आपके एट बैंक्स, ठीक है। नेक्स्ट आता है in which cities it will be launch. तो देखो सबसे पहले ये बॉम्बे, मुंबई में लॉन्च होगा, ठीक, मुंबई में लॉन्च होगा, देन न्यू दिल्ली में होगा, मतलब एक साथ होगा, मुंबई, न्यू दिल्ली, बेंगलुरु और भुवनेश्वर। तो ये चार सिटी में अभी फिलहाल के लिए मतलब एक तारीख से लॉन्च होगा। लेटर ये एक्सटेंड होगा कहाँ कहाँ पे? अहमदाबाद, गैंगटॉक, गुवाहाटी, हैदराबाद, इंदौर, कोची, लखनऊ, पटना एंड शिमला। तो ये सारे जगह पे the scope will be expanded gradually, ठीक है। अब हम होलसेल की बात करें, ये तो रिटेल का पढ़ लिया। होलसेल कब लॉन्च हुआ था? तो होलसेल एक फर्स्ट नवंबर को लॉन्च हुआ था। तो ये दस क्वेश्चन अगर आप पढ़ लोगे ना तो रिटेल रिलेटेड आपका सब कवर हो जाएगा। हाँ, होलसेल सेगमेंट में आपको और दो चार चीजें पढ़ना है, जैसे होलसेल सेगमेंट में टोटल नौ बैंक इन्वॉल्व थे, ठीक, तो वो नौ बैंकों का नाम आपको जानना है। बढ़ते हैं आगे हमारे नेक्स्ट न्यूज पे, वो है Carbon Capture. तो देखो ये एक इंफॉर्मेशन के हिसाब से इसको समझो, NITI Aayog ने इस रिपोर्ट को लॉन्च किया है Carbon Capture, ठीक है। उसमें उन्होंने बोला utilization storage policy framework and its deployment mechanism in India, ये है उनके रिपोर्ट का नाम। इसका शॉर्ट नाम है CCUS पॉलिसी। आई होप ये क्लियर है। अभी इसको क्यों लॉन्च किया गया? देखो इंडिया का जो एनडीसी टारगेट है वो 50% target for achieving 50% of its total installed capacity from non fossil sources by 2030। ये कब का टारगेट है? ये सीओपी 26 में हमारे प्राइम मिनिस्टर ने देश के सामने रखा था कि हम 2030 तक 50% कार्बन न्यूट्रल बनेंगे, मतलब 50% रिडक्शन को कम करेंगे, ठीक है। तो ये सारा चीज को करने के लिए ऑब्वियसली बात है हमको एज ए कंट्री कुछ करना होगा। तो देखो यहाँ पे जो भी लिखा है ना वाई, ये पूरा आपका सीओपी 26 का टारगेट है, तो इसको मैं रिपीट नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। 45% रिडक्शन इन एमिशन और 50% non fossil fuels based energy sources पे मूव कर जाना। तो आज के दिन में अगर हम एनर्जी सोर्सेस की बात करें ना तो मेजरली ये coal fire, thermal power plant से ही आ रहा है, तो उसको कम करना है, ठीक है। तो अब हाईलाइट्स की बात करें तो हाईलाइट्स में इन्होंने बोला है CCUS can enable the production of clean products while utilizing our rich endowments of coal, reducing import and thus leading to an Atmanirbhar Indian economy.
ठीक, उसके बाद implementation of CCUS technology certainly be an important step to decarbonise the hard to abate sector. तो यहाँ पे एक नए टेक्नोलॉजी का बात किया जा रहा है, तो उस टेक्नोलॉजी का हमको बैंकिंग पर्सपेक्टिव से बहुत डीप में समझने की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन यस हमको डेटा पता होना चाहिए कि देखो आज के दिन में इंडस्ट्री से समवेयर अराउंड 31% एमिशन आ रहा है, ठीक है, एग्रीकल्चर से 20%, ट्रांसपोर्ट से 10% एंड बिल्डिंग से 5%, ये हो गया एमिशन की बात। बाकी का इलेक्ट्रिसिटी से 34% के आसपास आ रहा है। अब जो रिडक्शन है, रिडक्शन देखो इलेक्ट्रिसिटी में करना 2030 तक is a very big challenge. Challenge क्यों है? यहाँ का चैलेंज को समझो। इलेक्ट्रिसिटी आज के दिन में इंडिया कैसे बन रहा है? कोल, अ, पावर, थर्मल पावर प्लांट से, ठीक है, कोल फायर्ड। तो इसको ऑल ऑफ ए सडन अगर हम हटाना चाहेंगे तो हमारे पास एक ही ऑप्शन है, वो है न्यूक्लियर पावर प्लांट, ठीक है, जिसमें चेन रिएक्शन करके हम इलेक्ट्रिसिटी बना सकते हैं through nuclear energy, which is a clean energy. But again यहाँ पे हमको जरूरत किस चीज की है? जैसे कोल फायर्ड में हमको कोयले की जरूरत है, कोयला तो हमारे देश में है, ऑल्दो हम इंपोर्ट भी करते हैं तो वो अलग स्टोरी है। लेकिन न्यूक्लियर पावर प्लांट में what we need is uranium. अभी देखो थोड़ा सा टेक्निकल हो जा रहा है, जो यूरेनियम है ना वो भी हमारे पास है, मतलब ऐसा नहीं है हमारे पास इंडिया में नहीं है, है वो, लेकिन दैट इज नॉट इनफ। तो बहुत बड़ा हिस्सा यूरेनियम का जो ब्लॉक है ना वो western country and Australia control कर रहा है, मतलब बड़े countries. And uranium all of a sudden हम किसी को दे नहीं सकते, हम मतलब कोई भी देश किसी को देता नहीं है। रीजन बीइंग यूरेनियम से, आई एग्जैक्टली डोंट रिमेंबर कि यूरेनियम का मतलब केमिकल नेम क्या है, तो यू आर ऐसा कुछ होना चाहिए, बट, uh, शायद नहीं है, वो हमको जानना भी नहीं है यूरेनियम। बट यूरेनियम से न्यूक्लियर बॉम्ब भी बनता है, तो ऑल ऑफ ए सडन इसको हम मतलब जिनके पास है ना वो किसी को सप्लाई भी नहीं करना चाहती, स्पेशली न्यूक्लियर, uh, कंट्री जो है, फॉर एग्जाम्पल इंडिया हो गया, पाकिस्तान हो गया, जिनके पास न्यूक्लियर बॉम्ब है उनको ये नहीं देना चाहती। और इंडिया के पास जो है ऑब्वियस सी बात है, हम that is not enough to run this plant, ठीक है। सो यहाँ पे एक सबसे बड़ा चैलेंज है, ऑब्वियस सी बात है। एक चैलेंज तो ये भी है कि इन प्लांट्स को फंक्शनल बनाना फुल फ्लेज पे, क्यों? क्योंकि एमिशन का हमेशा डर रहेगा, राइट। तो ये सबसे बड़ा चैलेंज है यूरेनियम का यहाँ पे, ये चीज आप समझ लो। बढ़ते हैं आगे। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले तो इलेक्ट्रिसिटी में रिड्यूस करना ना 2030 तक थोड़ा चैलेंजिंग है। तो NITI Aayog की रिपोर्ट के हिसाब से what they are telling is that industry, agriculture, transport और बिल्डिंग, यहाँ से हम 70% रिडक्शन कर देंगे, ठीक है। बाकी 30% ठीक है इलेक्ट्रिसिटी से है तो है।
नेक्स्ट है हमारा Alibaba to sell Zomato shares, ठीक है। तो अलीबाबा चाइनीज, चाइनीज कंपनी की ग्रुप है, they are selling Zomato shares worth 200 million via block deal. तो यहाँ पे ये न्यूज ये नहीं है, समझने की बात है कि ब्लॉक डील का मतलब क्या होता है। कई बार हम न्यूज पढ़ते हैं ना, हमको समझ में नहीं आता यार ये ब्लॉक डील क्या है, फिर आपको लगता है कि मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आता। ऐसा नहीं है, ब्लॉक डील बड़ा सिंपल है। ब्लॉक डील है एक सिंगल ट्रेड में अगर 5 लाख से ज्यादा या 5 करोड़ से ज्यादा वैल्यू का ट्रांजैक्शन हो रहा है, मतलब हो सकता है मान के चलो एक शेयर का कीमत, आ, 10 रुपए है, नॉट 10 रुपए, 5 रुपए है, तो 5 मल्टीप्लाइड बाई 5 लाख कितना हो जाएगा, 25 लाख रुपए, तो वो भी ब्लॉक डील कहलाएगा। और इन टर्म्स ऑफ मनी, और अगर शेयर का नंबर ऑफ शेयर्स कम है, मान के चलो एक शेयर का कीमत है, आ, 1000 रुपए, ठीक है, 1000 रुपए है, तो 5 करोड़ होने के लिए कितना लगेगा, ऑब्वियसली 5 लाख से कम लगेगा। तो 5 लाख से जब कम लग रहा है तो भी है, मतलब दोनों है यहाँ पे, आइदर 5 लाख शेयर या 5 करोड़ से ऊपर का ट्रांजैक्शन एक बार में हुआ तो उसको ब्लॉक डील बोलेंगे। लेकिन उसका एक टाइमिंग रहता है, 9:15 से लेके 9:50 ए एम, वो सुबह सुबह ही कंप्लीट हो जाएगा। ताकि अब ये इसलिए होता है जब इतना सारा शेयर एक साथ सेल होगा ना तो डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से प्राइस गिरेगा, तो रिटेलर्स को प्रॉब्लम ना हो, मतलब आपको और मुझे प्रॉब्लम ना हो, इसीलिए ये ब्लॉक डील सुबह सुबह होता है, 9:15 से लेके 9:50 ए एम, इमीडिएट जब मार्केट ओपन होता है ना तभी वो 25-50 मिनट के अंदर में खत्म हो जाता है। Then in which segment block deal is allowed, block deal is allowed in only in cash segment, ठीक है, कैश सेगमेंट में ही अलाउ करते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कुछ वन लाइनर पे। N I R D and P R Hyderabad, इसका एक, अ, कॉन्क्लेव हुआ है। ये कॉन्क्लेव कहाँ पे हुआ है? अ, मिनिस्ट्री ऑफ, अ, पंचायती राज, ये हुआ है हैदराबाद में बाय मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज, ठीक, ये आपको जान लेना है। अब ये सब इसलिए जानना है क्योंकि देखो अभी 2 दिन पहले जो IBPS PO का मेंस हुआ ना, उसमें ऐसा सवाल था, ठीक है, कि कोई एक कॉन्क्लेव कहाँ पे हुआ है। सो ये सारा न्यूज भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, छोटा छोटा न्यूज। इंटरनेशनल जैगुआर डे जो कि 29 नवंबर को सेलिब्रेट होता है, तो उसको सेलिब्रेट किया गया national zoological park new Delhi में। अब UIDAI जो ऑर्गेनाइजेशन हमारे आधार के डेटा को मेंटेन करती है, they have release the monthly progress and achievement report. तो उनके हिसाब से over 175 Aadhaar authentication transaction carried out in the month of October, ठीक है, 23.64 AEPS transaction and 23.56 eKYC transaction executed in the month of October. With this, we are done for the day. Let's meet tomorrow morning once again. Unfold your potential with ixamBee. All the best for all the exam that you are preparing, and always remember, ixamBee helps you prepare 50% faster.